पूरा Physical Chemistry का आप रिवीजन करते जाइए। Physical Chemistry अब आपके हवाले है, सीधी सी बात है। Physical Chemistry neet 2025, neet 2025, सोचो इससे ज्यादा क्या रिलैक्सिंग टाइम चाहिए कि neet 2025 जिसका एग्जाम अभी 8-9 महीने बाकी है, कम से कम मिनिमम, मिनिमम सर 17 क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, मिनिमम 17, मैक्सिमम अपने पास 20, मैक्सिमम बोलोगे तो 20 क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, ठीक है ना। आप अपने आप से सोच लो कितना कर सकते हो कितना नहीं। ध्यान सुनना, ये दो एक साथ, ये दो एक साथ, ये पेयर्स में रखना, इससे क्या होगा, एक बड़ा छोटा चैप्टर का ना कॉम्बिनेशन बन जाएगा। और जब भी टारगेट लो, जैसे टारगेट लोगे तो उसमें टारगेट ले लो कि यार 2 वीक्स में ना ये 2 चैप्टर, अगले 2 वीक्स में ये 2 चैप्टर, अगले 2 वीक्स में 2 चैप्टर, अगले 2 वीक्स में 2 चैप्टर। आप ट्राई करना, मैं बार बार बोल रहा हूं, आपका पहला या दूसरा रिवीजन, फर्स्ट और सेकंड रिवीजन, फर्स्ट और सेकंड रिवीजन जो होना चाहिए, फर्स्ट और सेकंड रिवीजन 31 दिसंबर से, अगर कोशिश करना 31 दिसंबर से पहले Physical Chemistry का first and second revision free हो जाए, मतलब हो जाए कम से कम एक बार, मिनिमम 2 बार 31 दिसंबर से पहले, ये साल का कैलेंडर चेंज करने से पहले कसम खा के रखना कि सर मैं 1 से 2 बार कम से कम रिवाइज कर लूंगा। इससे क्या होगा ना, जो फॉर्मूलाज होते हैं वो लंबे टाइम तक याद हो जाते हैं। चाहे आप स-, अच्छा, किसी को अगर रिवाइज करने में दिक्कत हो, समरी लेक्चर आपके पास पड़ा है, अगर उससे भी नहीं हो तो माइंड मैप पड़ा है, उससे भी नहीं हो तो बहुत सारी चीजें होती हैं, यूट्यूब पे देखोगे उम्मीद पड़ा है, सेम चैप्टर आधे घंटे का पड़ा है, सेम चैप्टर 2 घंटे का पड़ा है, किसी भी तरीके से कर लेना, हो जाएगा, श्योर हो। रिवीजन, रिवीजन करने का यार बेस्ट है, क्योंकि अगर तुमने मेरे से पढ़ा है तो मेरा समरी लेक्चर है या माइंड मैप है, किसी से पकड़ के कर लो, ऑब्वियस आवाज यही है, चेहरा वही है, रिवाइज कर लो फटाफट, नोट्स ऐसे ऐसे पलट लो और उसके बाद क्वेश्चंस करो, डीपीपी के क्लास के क्वेश्चंस, कंबाइंड पीडीएफ आ जाएगा, कंबाइंड पीडीएफ है मतलब 100-200 क्वेश्चन वहां मिल गए, डीपीपी के अंदर 200-400 क्वेश्चन मिल गए, आप करते चलो ना, बस क्वेश्चंस करो, हो गया।